Hello guys, welcome to my channel gadgets of ayurveda and health tips में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है झाइया या पिगमेंटेशन हटाने के घरेलू उपाय के बारे में। चेहरे और शरीर के कई हिस्सों पर झाइयाँ और दाग धब्बे पड़ जाते हैं, जिन्हें देखकर सुंदर और बेदाग त्वचा पाना एक सपने जैसा लगता है। शरीर के किसी एक या कई हिस्सों पर पड़े गहरे दाग धब्बों को पिगमेंटेशन या हाइपर पिगमेंटेशन कहा जाता है। त्वचा से संबंधित ये समस्या किसी भी उम्र में किसी भी लिंग के व्यक्ति को हो सकती है। अधिक समय तक धूप में रहना पिगमेंटेशन का सबसे सामान्य कारण है। हालांकि अन्य विभिन्न कारणों की वजह से भी शरीर पर पिगमेंटेशन हो सकती है, जैसे कि हार्मोन्स में बदलाव, pregnancy, antibiotics, hair removal, allergy, contraceptive pills, आनुवंशिक दोष, विटामिन की कमी, त्वचा पर जलन और चोट आदि। आप घर पर ही विभिन्न घरेलू नुस्खों की मदद से पिगमेंटेशन से छुटकारा पा सकते हैं। हालांकि अगर आपको पिगमेंटेशन की समस्या बहुत ज़्यादा है तो त्वचा पर कुछ भी इस्तेमाल करने से पहले एक बार स्किन स्पेशलिस्ट से ज़रूर सलाह कर ले। आज हम आपको कुछ ऐसे ही आसान घरेलू नुस्खों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनकी मदद से आप घर पर ही पिगमेंटेशन से छुटकारा पाएंगे। मैं हमेशा आपको आसान सा रेमेडी ही बताती हूँ। सबसे पहले नींबू के बारे में बताती हूँ। एक नींबू और दो चम्मच ऑर्गेनिक शहद ले लीजिए। नींबू को सबसे पहले कट करें और इसके जूस को एक कटोरे में डाल ले। नींबू के जूस में अब शहद को मिला ले और इस मिश्रण को अच्छे से चलाएं। अब इस मिश्रण को अपनी त्वचा के इफेक्टेड एरिया में लगाएं। 15 मिनट तक इसे लगा कर रखें। इसके बाद अपनी त्वचा को गुनगुने पानी से धोएं। जब तक आप नतीजा ना देख ले तब तक इसे पूरे दिन में दो बार ज़रूर लगाएं। नींबू का जूस एक प्राकृतिक ब्लीचिंग प्रॉपर्टी है, साथ ही शहद भी त्वचा को नमी देता है। ये गुण झाइयों को कम करने में मदद करते हैं। नींबू विटामिन सी का स्रोत होता है और इसमें प्रभावित एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं जो त्वचा को सूरज की किरणों से बचाता है। दूसरा है एप्पल सीडर विनीगर और सेब के सिरके के बारे में। एक चम्मच सेब का सिरका और दो चम्मच पानी लीजिए। सबसे पहले सेब के सिरके को पानी में मिला ले। अब इस मिश्रण को इफेक्टेड एरिया पर लगाएं। इस मिश्रण को पाँच मिनट के लिए ऐसे ही लगा हुआ छोड़ दे। फिर अपनी त्वचा को गुनगुने पानी से धो ले। जब तक आपको नतीजा ना दिख जाए तब तक इसका इस्तेमाल पूरे दिन में दो बार ज़रूर करें। सेब के सिरके में मौजूद एस्ट्रिजेंट गुण त्वचा के प्राकृतिक रंग को बनाए रखने में मदद करते हैं। सिरके में बीटा कैरोटीन के भी गुण होते हैं जो खराब होने वाली त्वचा का इलाज करते हैं। सेब का सिरका प्राकृतिक तरीकों से त्वचा को कोमल और चमकदार बनाता है। तीसरे नंबर पे बताती हूँ लाल प्याज के बारे में। एक ताज़ी प्याज लीजिए। प्याज के सबसे पहले टुकड़े कर ले। अब टुकड़ों को हाथों में ले और फिर उसे प्रभावित एरिया में लगाए। टेन मिनट्स तक इसे ऐसे ही लगा हुआ छोड़ दे और फिर अपनी त्वचा को गुनगुने पानी से धो ले। इसके अलावा आप प्याज को पेस्ट करके निचोड़ ले और जूस को अपने इफेक्टेड एरिया पर लगाए। जब तक आपको नतीजा ना दिख जाए तब तक पूरे दिन में दो बार इसे ज़रूर लगाए।
प्याज विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट के गुण झाइयों का इलाज करने में मदद करते हैं। चौथी नंबर पे है एलोवेरा। दो चम्मच एलोवेरा जेल और आधा चम्मच शहद लीजिए। एक कटोरे में शहद और एलोवेरा जेल को मिला ले। अब टेन मिनट्स के लिए मिश्रण को ऐसे ही छोड़ दे। टेन मिनट के बाद अपनी त्वचा पर मिश्रण को लगाए, फिर इसे ऐसे ही ट्वेंटी मिनट्स तक लगा हुआ छोड़ दे। अब अपनी त्वचा को गुनगुने पानी से साफ कर ले। दो हफ्ते के लिए इस मिश्रण को पूरे दिन में एक बार ज़रूर लगाए। त्वचा के प्राकृतिक पीएच लेवल और ऑयल के लेवल को छोड़े बिना एलोवेरा को त्वचा को साफ करने के लिए जाना जाता है। ये काले धब्बों को दूर करता है, साथ ही सूरज की किरणों से भी बचाता है। तो गाइस, आज की video main यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप सब्सक्राइब नहीं करते हो और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।